Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो जब से बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका मिला है, तब से इतने सारे कंफ्यूजन प्लस आपके इतने सारे क्वेश्चंस आए, सबके कमेंट्स के आंसर मैं नहीं दे सकती हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपको बता दूँ एक वीडियो के माध्यम से, जहाँ से आप सभी को जानकारी मिल जाए। ठीक है, बाकी डिटेल में कैसे फॉर्म में क्या भरना है वो तो आपको कल सुबह मैं वीडियो बना के अच्छे से बता दूंगी, बट अभी फिलहाल आप सभी को किसी को भी आवेदन नहीं करना है क्योंकि अभी बहुत सारे चेंजेस होंगे। ठीक है, पूरा वीडियो देखिएगा, एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, क्योंकि अब आपको पता है कि दूसरे राज्य, जो भी Other State है, कोई भी राज्य हो, अब सभी को बिहार शिक्षक भर्ती में मौका मिला है। तो अब आप सभी के लिए एक एक इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी तक जितने भी बिहार से रिलेटेड जो भी नियमावली है, संशोधन है, चाहे जो भी इंफॉर्मेशन आती थी, दूसरे राज्य के अभ्यर्थी वो वीडियो नहीं देखते थे, इसी वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा डाउट है। ठीक है, तो अब आपको देखना है, अच्छे से समझना है, उसके बाद से फॉर्म भरना है। syllabus मैंने बता ही दिया है कि क्या क्या है, बाकी आपको पीडीएफ भेज दूंगी Telegram पे, उसका लिंक आपको मिल जाएगा मेरे कमेंट बॉक्स में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, कम समय में ज़्यादा कुछ बताने की कोशिश करूंगी। आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि क्या Other State अभ्यर्थी के लिए जो Other State वाले जो अभ्यर्थी हैं वो क्या सच में शामिल हो गए हैं? अभी भी आपको भरोसा नहीं हो रहा है। तो जी हाँ, शामिल हो चुके हैं। और देखिए, आपको पता है कि जैसे कि दूसरे, जैसे इस पे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, जैसे कि बिहार के जो अभ्यर्थी हैं वो बार बार उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं कि दूसरे के राज्य के लोगों को नहीं मिलना चाहिए। मैं आपको एक चीज़ बोल रही हूँ कि चाहे स्टूडेंट हो, चाहे हम सब हैं, हमारा, हम जो बिहार की गवर्नमेंट है, चाहे कहीं की भी गवर्नमेंट हो, वो जो भी संशोधन लाते हैं, जो भी भर्ती प्रक्रिया, हम उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। तो इसमें आप किसी भी दूसरे स्टेट के स्टूडेंट्स को कुछ भी उल्टा सीधा मत बोलिए, क्योंकि आपके वहाँ की खुद की गवर्नमेंट ने ये सारी चीज़ें बनाई हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ की कि क्या Other State वाले, तो जी हाँ, अब ये मत पूछना कि मेरा वाला राज्य, मेरा Other State का मतलब कि सभी स्टेट, चाहे आप दिल्ली के हैं, राजस्थान के हैं, मध्य प्रदेश, यूपी, झारखंड, हर एक अभ्यर्थी वो इसमें बैठ सकता है। उसने ctet का August वाला फॉर्म भरा है, उसका पास भी नहीं हुआ है अभी तक, वो उस बेस पे भी फॉर्म भर सकता है। इतना समझ गए। क्या ctet August वाले जो हैं बिना Result के उनको मौका मिलेगा? तो जी हाँ, क्योंकि इनकी जो गाइडलाइन आई थी उसमें इकतीस August है कि इकतीस August के पहले बहुत सारे मैंने यूट्यूब जो वीडियोस आपने देखा होगा, कुछ लोगों जो है मुझे भेज भी रहे थे कि इसमें तो बताया जा रहा है कि आपका Result आ जाना चाहिए, तो वो गलत न्यूज़ है। आपको ऐसे किसी भी न्यूज़ पे भरोसा नहीं करना है। इकतीस August तक आपका परीक्षा हो जाना चाहिए, Result की कोई बात नहीं हो रही है। तो बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर ऐसी वीडियो बना दी जाती है, कोई नहीं आपको यहाँ पे ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो ctet August का पेपर है बीस August को, इकतीस August को Result थोड़ी ना आ जाएगा। इसीलिए बिहार की गवर्नमेंट ने बीएड जो लास्ट वाले हैं, चाहे डीएलएड लास्ट वाले हैं, उन सभी को इसी तर्ज पे मौका दिया है कि इकतीस August के पहले तक आपका पेपर हो जाना चाहिए। तो ctet के भी साथ यही है, Result की कोई बात नहीं है। लास्ट में आपको अपना जो भी है एप्लीकेशन फॉर्म ही अपना फिल करना है। बाकी मैं ये जब फॉर्म वाला पूरा डिटेल में बताऊंगी कैसे फिल करना है। तो अब ये बहुत से क्वेश्चन आते हैं कि हमारा तो Result नहीं आया है तो हम सर्टिफिकेट में क्या भरेंगे या उसमें। देखिए आप सभी के लिए पोर्टल में एक नया जो है उन्होंने संशोधन किया है और वहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने ctet का फॉर्म भरा था, तो जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है ना, बस उसी की पीडीएफ आपको वहाँ पे चिपका देनी है। बाकी आपको Result से और पास है इससे कोई मतलब नहीं है। बट हाँ, मेहनत करके पास हो जाओ ताकि आपका ये ये जो अभी चल रहा है ना कि Other State वालों को मौका मिला है, तो आप इसका फ़ायदा तो उठा ही सकते हैं। तो आप समझ गए, तो Result की जरूरत नहीं है, किसकी जरूरत है, परीक्षा की। तो ऐसे वैसे कोई भी वीडियोस देख के परेशान मत होइए। अब बात कर लेते हैं कि Other State के अभ्यर्थी तो शामिल हो चुके हैं, उनको कितनी सीट मिलेगी। ये मैं आपको खुद का इनका जो ऑफिशियल आया है इन्फॉर्मेशन उसी के माध्यम से बताऊंगी। अब दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए कि बिहार वालों को तो आरक्षण मिल चुका है, आपने देखा होगा कि ऐसा क्वेश्चन मेरे पास बहुत आए हैं क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट हर अलग अलग राज्य के हैं। तो उनका क्वेश्चन ये आया है कि जनरल फीमेल को तो वहाँ पर एटी में ले लिया गया है, तो क्या बाहरी राज्यों के भी साथ ऐसा ही होगा? एस सी एस टी का आपने देखा होगा पचहत्तर नंबर पे ले लिया गया है, तो क्या हम भी आ जाएंगे? क्योंकि बहुत से लोगों के जो है नंबर कम है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बोलूँगी, अभी आपका ये वाला ctet है ना, इसमें जी जान लगा के कैसे भी करके नब्बे से ऊपर लेकर आ जाओ, क्योंकि Other State वाले <clears throat> सॉरी क्योंकि Other State वाले को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, बिहार में जो रहते हैं केवल उन्हीं को मिलता है, ठीक है। और ये ऐसा बहुत सारे जो भी दूसरे भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें, और ये मैं ऐसे अपने मन से नहीं बता रही हूँ, ये रूल है। और बाकी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हुए भी हैं जहाँ पर दूसरे बाहरी राज्यों को शामिल किया गया है, बट उनको क्या करते हैं ना, आरक्षण का लाभ नहीं मिलता है, वो सभी जनरल में आ जाते हैं, ठीक है। तो जितने भी बाहर के स्टूडेंट हैं वो सभी जनरल में ही आएंगे। तो अब आप समझ गए होंगे, अब कैटेगरी भी बताने की जरूरत नहीं है कि आपको कितना नंबर चाहिए, मतलब नब्बे। तो ये आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा, कितना चाहिए, नाइन्टी। तो जो लोग भी पचहत्तर बयासी की बात कर रहे हैं केवल और बिहार के लोगों के लिए है, बिहार के बाहर जितने भी अभ्यर्थी हैं वो सब जनरल में ही काउंट होंगे, उनको जनरल वाले में ही फाइट करना होगा। तो अब आपको नाइन्टी नंबर चाहिए। अगर आपके नाइन्टी नंबर हैं, जो लोग ऑलरेडी ऑलरेडी पास हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है, और अगर आपके नहीं है और आपने फॉर्म भी भरा हुआ है तो आप इसमें लेकर आ जाइए, दोनों चीज़ों में आप सेफ हो, ठीक है। तो ये मैंने आपका क्लियर कर दिया कि बाहर वाले जो भी होते हैं वो जनरल में आ जाते हैं, आरक्षण का लाभ बिहार के ही जो निवासी हैं उनको मिलता है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक बार सीट दिखा देती हूँ कितनी है, ताकि आपको एक लगे कि हाँ आपको कैसे तैयारी करनी है और आपको खुद समझ में आ जाएगा कि Other State के जो अभ्यर्थी हैं वो किस पे फाइट करेंगे। तो तो देखिए ये जो है बिहार लोक सेवा आयोग bpsc ने ही खुद बताया था जब नोटिफिकेशन आया था, तो उस टाइम पे Other State वाले अभ्यर्थियों को तो इंटरेस्ट था ही नहीं कि इसमें, क्योंकि उनको मौका ही नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने ही बता दिया था। अगर मैं आपको थोड़ा सा इसको जूम करके दिखाऊं, आप भी देख सकते हो इसमें लिखा हुआ है कितना, एक लाख सत, एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ। अब इसमें आपका प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक। प्राथमिक का मतलब वन टू फाइव होता है, माध्यमिक का मतलब नौ से दस होता है और उच्च माध्यमिक यहाँ पर आप देख सकते हो ग्यारह से बारह। तो क्या ग्यारह से बारह और नौ से दस में भी Other State वाले भर पाएंगे? यही आपका क्वेश्चन है ना। तो देखिए बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आपको पता है कि ctet, अगर ctet केवल वन टू फाइव में चाहिए होता है, बाकी नौ से दस के लिए आपका एस्टेट का एस्टेट, ये देखिए जो कि बिहार में होता है, एस्टेट का आपका पेपर वन क्लियर चाहिए। एंड अगर आप ग्यारह से बारह में टीचर चाहते हो तो आपको एस्टेट का पेपर टू चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ पे केवल बिहार वाले ही फॉर्म भर पाएंगे, क्योंकि आप सभी का तो केवल ctet पास है, एस्टेट थोड़ी ना पास है। तो आप इतना समझ गए। तो ये आपके काम की नहीं है, आपके काम की है वन टू फाइव। तो देखिए आप इसमें सभी लोग भर सकते हो। इसमें एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ, मतलब टोटल दो लाख के आसपास इतनी जो है भर्तियां जो है ये लोग करेंगे, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। जिसमें से अगर मैं केवल प्राथमिक की बात करूं तो प्राथमिक की आप यहां पर देखिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहां पर ये आपको दिख रहा होगा ना, seventy nine thousand nine four three, अस्सी हजार के आसपास है, इतनी है प्राथमिक में, जो कि काफी ज्यादा नंबर है। तो अब आपका सवाल आएगा कि ये तो पूरा इन्होंने पहले तो बिहार के लिए था, जिसमें से पचास प्रतिशत जो सीट है वो महिलाओं के लिए है। देखिए ये जो उन्होंने पहले दिया है उसके हिसाब पे हिसाब से बता रही हूँ। अब इन्होंने Other State वालों को भी ले लिया है, तो सीट थोड़ी ना बढ़ा देंगे, बट हाँ इनका देखते हैं क्राइटेरिया क्या होता है, क्योंकि महिलाओं के लिए पचास प्रतिशत जो सीट है वो रिजर्व है। अब इस पचास प्रतिशत महिलाओं में क्या बस बिहार की महिलाएं होंगी या फिर Other State की भी महिलाएं होंगी, कैसे होगा ये तो ये खुद बता देंगे। बाकी मैं आपको बताती हूँ कि Other State वालों के लिए कितनी सीट है, ये आप कुल पद देख सकते हो। जैसा कि पहले मैंने बताया कि जितने भी बाहरी राज्य के अभ्यर्थी होते हैं वो सब किस किस में आते हैं, जनरल में, और उनको जनरल में ही फाइट करना होता है। ये आप सब जानते हो। उत्तर प्रदेश में भी जो एग्जाम हुआ था उसमें जब बिहार के अभ्यर्थी आए थे या फिर Other State के भी, तो उन लोगों ने जनरल में फाइट की, वहां पर उनको लड़ना है क्योंकि आरक्षण का लाभ नहीं मिलता है। तो यहाँ पर देखिए सामान्य उर्दू और बांग्ला के शिक्षक की बात नहीं कर रही मैं, सामान्य शिक्षक की बात कर रही हूँ। तो अगर आप यहाँ पर देखिए तो आप अनारक्षित वाला देख लीजिए, ये रहा, उर्दू बांग्ला का भी देख ही लो आप, अनारक्षित और ये ये मेल का है, ये फीमेल का है। आप ये देखिए इसमें आपको सीटों की संख्या दिख रही होगी, तो आपको इसमें फाइट करना है। अब ईडब्ल्यूएस का कोई पूछेगा, अत्यंत मतलब ओबीसी वहां पे जो होता है, ओबीसी ईबीसी, अनुसूचित जाति, क्योंकि Other State में भी तो एससी एसटी जो अपनी कैटेगरी में आते हैं, तो आपको इस पर ध्यान ही नहीं देना है, क्योंकि सिंपल सी बात है, आप इतने में ही फाइट करोगे, ठीक है। तो अब आपको समझ गया होगा, अब आप खुद जोड़ सकते हो कि कितनी सीट है क्या है, इतने तो आप समझदार हैं ही। बाकी जो पिछड़े वर्ग हैं, अनुसूचित जनजाति हैं, पिछड़ा वर्ग महिला है, महिलाओं की बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताई, क्योंकि पचास प्रतिशत सीट जो है रिजर्व है। अब इनका देखना है कि किस बेस पे कैसे करते हैं, वो जब ये नोटिफिकेशन निकालेंगे कुछ ना कुछ ये बताएंगे उसके पहले, वो मैं आपको बता दूंगी। फिलहाल जो आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि Other State के अभ्यर्थी किस में शामिल होंगे, तो वो आ जाते हैं जनरल में, अनारक्षित में, और यहीं पर उनको फाइट करनी होती है। तो आप ये देख सकते हो, ठीक है।
तो I hope आपको समझ में आया होगा, फिर भी कोई भी डाउट हो बता देना। तो जो लोग भी क्वेश्चन कर रहे थे नौ से दस और ग्यारह से बारह में, तो वहां पर आप आवेदन नहीं कर पाओगे, ये एक इन्फॉर्मेशन थी। बाकी ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है वो कल मैं आपको बता दूंगी, चैनल से जुड़े रहो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, thanks for watching.